नमस्कार क्या आपको पता है कि बर्बाद मांसिकता वाले लोग कैसे होते हैं उनके क्या लक्षन होते हैं और जो पता है आपको जब बर्बाद होने लगते हैं ना तो लक्षन दिकाई देने लगते हैं लेकिन वो क्या मुर्ख होते हैं उनको पता ही नहीं चलता है कि यार व बर्बाद होते जाते हैं तो ऐसे लोग कौन होते हैं आपको पता है जो अपनी मानसिक्ता को बर्बाद होने के कगार पर ले जाते हैं अपने जीवन को बर्बाद होने के कगार पर ले जाते हैं अपने जीवन को बर्बाद होने के कगार पर ले जाते हैं इसे लोग ऐसे होते ऐसे लोग है न ओवर थिंकिंग के सिकार होते हैं वो हर बात को बड़ा चड़ा के सोचते हैं वो उनके अलगी दुनिया में रहते रहते और वो हर चोटी से चोटी बात को बार बार सोचते रहते और दिमाग में लोड डालते रहते लेकिन उनको पता नहीं है कि ज़्यादा सोचने से वो मांसिक तोर पर पागल भी हो सकते हैं लेकिन नहीं वो तो बार बार अपने दिमाग पर सोचने का जोड डालते रहते हैं और तरह तरह के क्यालों में खोई रहते हैं और हमेंसा एक इंशिकोर फील करते हैं अपनी जिन्रकी के बारे और बस वो सोचते रहते हैं और उनको पता नहीं है कि हम इतना ज़दा सोच रहे हैं तो हमरा जीवन बरबाद होने जा रहा है लेकिन वो सोचते ही नहीं है वो बार बार सोचते रहते हैं टाइम वेश्ट करते हैं बर्बाद मांसिता वाले लोग क्या करते हैं टाइम वेश्ट करते हैं उस टाइम की वो कीमत नहीं समझते हैं कि जो ये टाइम जा रहा है ना वो उनके लिए कितना important role रखता है उनकी live में वो यह नहीं सौचते वो हर कई बैठते रहते हैं time waste करते रहते हैं mobail पर time waste करते रहते हैं social media पर time waste करते रहते हैं जहां लगे वो गप्पे लड़ाते रहते रहते हैं लेकिन उनको अपने जीवन के बारे में पता नहीं चलता है वो अपने life की importance नहीं समझते हैं जहां मिले timevest करते हैं और ज वो timevest करते हैं ना जब बात में time निकल जाता ला उसके बात पता चलता उनको कि अरे यार उस वकत timevest नहीं करता तो में ये बन जाता उस वक्त मेरे जमाने में वो कर लेता तो मैं ये बन जाता अरे याद आप वो कर लेते थे तो आपने अपने जिवन का टाइम वेस्ट क्यों किया लेकिन नहीं वो तो करते लेते हैं आलस करना बरबाद मान सिकता वाले लोग क्या करते हैं आलस करते थे अरे यार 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 या वो टाइम की महत्वता नहीं समझते हैं अपना सारा जीवन आलस में ही निकाल देते हैं और बस आलस पर आलस करते हैं हर काम कोई भी काम उनको आप सुपूर्द कर दो बस अरे अभी कर लेंगे वो तरह टाइम पढ़ा है अभी तो इतना इतनी बजी है अभी तो वो सरा टाइम पढ़ा उसमें वो काम करनेंगे वो समझते नहीं है कि जो टाइम निकल रहा है ना और अगर आप उस टाइम के लिए आलस कर रहे हो ना तो यह आप की जिन्दगी के लिए सबसे बड़ा खराब टाइम है अगर आप बर्बादी की तरफ जा रहे हो ना तो आप हर काम में आलस कर रहे हो अगर आप हर काम में आलस करोगे ना तो आप कुछ नहीं कर दो बर्बाद मान सिकता वाले लोग क्या करते हैं अतीत को लेकर रोना होते रहते अरे यार मैं वाईश में ने ऐसा कर लिया ऐसा नहीं करता तो ऐसा नहीं होता अब मैं क्या कूँगा पाश्ट की बातों को लेकर बार बार अपने दिमाग में लोट लेते रहते एक बात बताईए, कांच का गिलास होता है न, एक बार गिर जाता है, तूट जाता है, क्या उसको आप अभी जोइन कर सकते हो, नहीं वेसा ही आपका पास्ट है, आपका समय है, एक बार आपका समय गुजर गया न, तो आप चा कर भी चाए करोड़ो रूपे की संपती दे कर भी वो समय नहीं करी सकते हो, करोड़ो अरवो रूपे की संपती दे कर भी आप अपने पास्ट को चेन नहीं कर सकते हो, जब आप अप अपने पाश्ट को चेंज नहीं कर सकते तो उस पाश्ट को लेकर बार बार रोना क्यों रोते हो आप आज अपने वर्तमान को सही बनाए आपका वर्तमान सही बनेगा तो आपका वहिश भी सही बन जाएगा बरबाद मान सेकता वाले लोग हमेसा पाश्ट को लेकर रोना रोत कैसे बरबात मान सिक्ता वालोगों की आदथ कि काम टालने की आदत है अरु आँछल जब उस काम करने का समय नजदीक आता है तो दो को मनुझे और एक और आप पता है है हड़भड़ी कोई भी काम सकसे नहीं होता है वह काम हमेसा बिगड़ते ही बिगड़ता है इसलिए जिवन में कभी भी बर्बाद मान सेकता हुला है हमेसा काम टानले की आदत रखते हैं उनकी आदत ही होती है क्यों क्योंकि वह तो अपना जिवन बर्बाद करना चाहते हैं इसलिए वह हर ब बरबात मान सिकते वाले हैं ना दुनिया में कोई भी नया काम नहीं सिकते हैं. वह देखते हैं यार जो चलने दो यार, क्या करना है अपने और दो जिय रहे हैं जीरें, अरे जियून में ध्यान रखने हैं, घर पल दुनिया बदर रहें। हर पल कुछन कुछ इस संसार में नया आता रहता है अगर आप समय के साथ नहीं चलोगे आप अगर जमाने के साथ में नहीं चलोगे तो आप पीछे रह जाओगे आपकी इमान सिखता ही बरबाद हो जाएगी आप अपने जिन को भरबाद कर लोगे इसलिए कि आपको कुछ update होना है आपको कुछ नया करना है तो आपको जमाने के साथ में update होना पड़ेगा Otherwise आप वही करें रहे जाओगे राइ अपनी जिंदकी बर्बाद कर लोगे इसलिए जो बर्बाद मानसिक्ता वाले होते हैं वो कुछ नया नहीं सिकते लेते हैं वो बस पूरा नहीं अपना जीवन वितित करते लेते हैं उनको पता है आपने क्या करना है जीवन निकल गया है तो निकल गया तो उनके जीवन बर्बाद करो फिर आपको करना क्या है तो ऐसे लोग बर्बाद मानसिक्ता वाले होते हैं देख लेना कि कहीं इस इन चार पांच पॉइंट में ऐसी मानसिक्ता आपके दिमाग में तो नहीं है अगर इन में से एक भी आपके अंदर इसी मानसिक्ता होना तो अपने दिमाग से निकल लेना क्यों? क्योंकि आपको तो जीवन में आगे बढ़ना है और आगे जाना है